नियोजित शिक्षकों के लिए एक इंजन ने कर दी घोषणा और दूसरे इंजन की घोषणा का बेसब्री से इंतजार। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एसके चौधरी। साथियों, एक बार फिर से आप सभी के बीच में हाजिर हूं। बिहार के साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षकों के आंदोलन के क्रम में बिहार के डबल इंजन की सरकार में एक इंजन ने घोषणा कर दी है और वहीं दूसरे इंजन की घोषणाओं का बेसब्री से तमाम नियोजित शिक्षक इंतजार कर रहे हैं। इन बिंदुओं पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, इससे पहले जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया susatya vachan को सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, आपको हम बता दें कि 15 फरवरी 2024 बिहार की शिक्षा जगत और बिहार के तमाम शिक्षकों के लिए अहम दिन है और इस दिन बड़ी घोषणाओं का बेसब्री से इंतजार है, क्योंकि तमाम नियोजित शिक्षकों से वार्ता हेतु सरकार की ओर से यह आश्वासन दिया गया था कि 15 फरवरी को वार्ता की जाएगी। लेकिन इसी बीच साथियों, क्रेडिट के मुद्दे हो या फिर कोई और मुद्दे, वर्तमान शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने एक घोषणा कर दी है और वो घोषणा है कि तमाम नियोजित शिक्षकों की मांग थी कि ऑफलाइन मोड में परीक्षाओं का आयोजन किया जाए, जिसके क्रम में बीच का रास्ता निकालते हुए शिक्षा मंत्री ने आश्वासन दिया है कि तमाम शिक्षकों को पहले जहां तीन मौके प्रदान किए जाने थे, वहां पर अब पांच मौके प्रदान किए जाएंगे, जिसके क्रम में तीन परीक्षाएं ऑनलाइन मोड में यानी सीबीटी के माध्यम से और अंत के दो परीक्षा ऑफलाइन मोड में आयोजित किए जाएंगे। और तमाम बिहार के साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षक जिनकी मांग थी वो पूर्ति कर दी गई है, ये कहना है बिहार के वर्तमान शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का। लेकिन साथियों, वर्तमान में ये बयान आया है डबल इंजन की सरकार की, एक इंजन की, और यहीं दूसरे इंजन की बात की जाए तो वो अभी घोषणाएं बाकी है और देर शाम निश्चित रूप से ये भी खबर छन के आ जाएंगी कि दूसरे इंजन ने किस प्रकार की घोषणा की है और वो नियोजित शिक्षकों के पक्ष में कैसी सोच रखते हैं, इसका भी खुलासा होगा। लेकिन जो भी घोषणा की गई है उसे किसी भी रूप में नियोजित शिक्षक स्वीकार नहीं करते हैं, क्योंकि उनकी मांगे ये नहीं है। नियोजित शिक्षकों की प्रमुख मांगों में है सर्वप्रथम ऐच्छिक स्थानांतरण, दूसरा है सिलेबस आधारित परीक्षा नहीं विभागीय परीक्षा आयोजित होनी चाहिए, और तीसरा है वरीयता के साथ वित्तीय लाभ। साथियों, इन तमाम बिंदुओं पर सरकार को विचार करनी चाहिए, जिसके एक अंग के रूप में घोषणाएं की गई है, पांच अटेम्प्ट दिए जाएंगे। अब सवाल है, वही शिक्षा मंत्री एक तरफ घोषणा करते हैं कि सरकार अभी तक ये फैसला नहीं ली है कि आखिर परीक्षा में फेल होने के बाद उन्हें हटा दिया जाएगा या फिर रखा जाएगा। तो फिर पांच मौके क्या होते हैं? जब हटाने की बात ही नहीं है तो ऐसे में हर हाल में अनलिमिटेड मौके होनी चाहिए। शिक्षा मंत्री अपने मुखारबिंदु से बोले हैं कि हटाने की बात नहीं है, सरकार के द्वारा ये निर्णय नहीं लिया गया है। इसका मतलब है कि हर हाल में जब हटाया ही नहीं जाएगा तो पांच मौके नहीं, अनलिमिटेड मौके होनी चाहिए। और नहीं तो सीधे सीधे शब्दों में नियोजित शिक्षकों की जो बातें हैं उसे स्वीकार कर लेनी चाहिए, यानी परीक्षा ही नहीं आयोजित होनी चाहिए। और साथियों, नियोजित शिक्षकों की ये मांग है कि वित्तीय लाभ तो मिलना ही चाहिए और उसी क्रम में ऐच्छिक स्थानांतरण का लाभ भी तमाम शिक्षकों को मिलनी चाहिए। वो इसलिए कि बिहार में जितने भी राजकर्मी शिक्षक हैं वर्तमान में, उन सभी का ऐच्छिक स्थानांतरण का नियमावली 2007 में बदल गया। उससे पहले जितने भी राजकर्मी जिला संवर्ग के शिक्षक थे नियमित कोटि के, सभी के सभी ट्रांसफ़र होते थे जिला स्तर पर, यानी उनका ट्रांसफ़र जिला स्तर पर होती थी। लेकिन वर्ष 2007 में सरकार के द्वारा जिला स्तरीय ट्रांसफ़र को रद्द कर दिया गया और उसके जगह पर तमाम नियमित कोटि के शिक्षकों को ऐच्छिक स्थानांतरण का नियमावली दे दिया गया, जिसके आधार पर वर्तमान समय तक तमाम शिक्षक ऐच्छिक स्थानांतरण के आधार पर ही अपना स्थानांतरण का लाभ ले रहे हैं। अब सवाल उठ रहा है यहाँ पर नियोजित शिक्षकों की, तो ये भी वर्षों से कार्यरत है, लगभग 20 वर्षों से कार्यरत है, तो हर हाल में निश्चित रूप से ये स्थानांतरण का मामला बनता है। और इसके अनुरूप एक तरफ जहां नियमित यानी राज्य संवर्ग यानी सरकारी कहा जाए इसको, यानी बिहार के राजकर्मी शिक्षक जिनको एक तरफ ऐच्छिक स्थानांतरण का लाभ दिया जा रहा है, तो वहीं ये नियोजित शिक्षक अब राजकर्मी बनने जा रहे हैं। उनको स्थानांतरण की बात जिला स्तर पर क्यों सरकार इसमें फंसती जा रही है? सरकार को चाहिए कि इन बिंदुओं पर विचार करे। सरकार के सामने चुनौती ये खड़ी हो गई है कि अब सबसे पहले वे 2007 के नियमावली को तत्काल प्रभाव से रद्द करे, ऐच्छिक स्थानांतरण की सुविधा को रद्द करे। ऐसा करने से ये होगा कि तमाम नियमित कोटि के शिक्षकों को अपने गृह प्रखंड या घर के विद्यालयों को छोड़कर अन्य जिलों में जाना होगा और जब ऐसा होगा तो बिहार में एक बार फिर से शिक्षा जगत की शिक्षा जगत में भूचाल आएगी और फिर से सरकार परेशान होगी। तो एक स्पष्ट शब्दों में कह दिया जाए कि सरकार अपने नियमावली में आकर फंस चुकी है और उस नियमावली पर ना चलकर नियोजित शिक्षकों को सीधे सीधे शब्दों में परेशान करने की सोच रखी है और उसे तंग करने पर यानी बदले की भावना से उनके ऊपर कार्रवाई की जा रही है और एक से बढ़कर एक नियम उन पर ढाहे जा रहे हैं।
साथियों, इस क्रम में बता दें, तमाम शिक्षक नेताओं का कहना है कि हम सभी अपने सिर्फ सिर्फ नियोजित शिक्षकों के लिए ही लड़ाई नहीं लड़ रहे, बल्कि शिक्षा जगत के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। और उनका कहना भी जायज है कि आखिर तमाम शिक्षकों के ऊपर शिक्षा विभाग के द्वारा ऐसी मजबूरियां प्रदान की जाती है, ऐसी मजबूरियां ढाही जाती है जिसके कारण शिक्षक व्याकुल हो उठते हैं और यहाँ तक कि अपनी नौकरी की बाजी लगा देते हैं। इसी क्रम में 14 फरवरी 2024 में समस्तीपुर जिले से मिली खबर के अनुसार कुल एक सौ चौवन विद्यालय अध्यापकों ने त्याग पत्र दे दिया, जिसे जिला शिक्षा पदाधिकारी ने स्वीकृत कर दिया है। उनके द्वारा कहा गया है कि सभी अलग-अलग विद्यालय अध्यापकों ने त्याग पत्र देने का अपना अलग-अलग कारण दिया है। तो आखिर सोचने वाली बात यह है कि इस कदर मजबूर किया जा रहा है विद्यालय अध्यापकों को कि अब उनको अपनी नौकरी छोड़कर त्याग पत्र देना पड़ रहा है। और इसी तमाम बिंदुओं की लड़ाई लड़ रहे हैं बिहार के तमाम नियोजित शिक्षक, ताकि एक से बढ़कर एक जो भी नियम लाए जाते हैं जो कि बेतुका निर्णय होता है उस पर विराम लग सके और नियोजित शिक्षक के साथ-साथ बिहार के तमाम शिक्षा व्यवस्था भी सही निर्णयों पर चल सके, उनके लिए सही नियमावली का निर्माण हो सके। इसी क्रम में बता दें साथियों कि इतना ही नहीं, आज के जगत में, आज के दिन में प्रखंड स्तर से लेकर जिला स्तर तक की शिक्षा विभाग बिल्कुल परेशान हो चली है शिक्षा विभाग के आला कमान के फरमान से। इसी के मद्देनजर यह व्यवस्था लागू की गई है कि प्रखंड स्तर से लेकर जिला स्तर तक के सभी कार्यालय 31 मार्च 2024 तक खुले रहेंगे रविवार के दिन, यानी रविवारी अवकाश भी उनका रद्द कर दिया गया है और तमाम कर्मियों को रविवार के दिन भी कार्यालय में उपस्थित रहने का निर्देश दिया गया है। आखिर कब तक तमाम कर्मियों का शोषण होता रहेगा ये तो कर्मी जाने, और ये बात भी सही है कि अगर मुंह तोड़ जवाब देना अगर जानता है कोई भी और खुले रूप में चुनौती देना जानता है किसी भी मुद्दे पर, तो वो है बिहार के साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षक, जिन्होंने वर्षों से अपने संघर्षों के बदौलत ही अपने अंतिम मुकाम तक पहुंची है और वो इस बार भी जीतेगी और सरकार को परास्त करके अपने अनुसार नियमावली बनवाने पर मजबूर करेंगे। साथियों, डबल इंजन की बात कर ली जाए तो इसके संबंध में हम कहना चाहेंगे कि वार्ता का क्रम जारी है और वार्ता समाप्त होने के बाद आखिर कौन से बिंदु सामने आते हैं वो हम के आपके बीच लेकर आएंगे। लेकिन इतना तो जरूर है कि क्रेडिट लेने का होड़ जारी है, परंतु अब देखना है कि उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी के साथ वार्ता के क्रम में क्या सब खुलकर आता है। आशा जताई जा रही है कि निश्चित रूप से नियोजित शिक्षकों के पक्ष में कुछ न कुछ आएंगे, अन्यथा शिक्षकों के नेताओं द्वारा यह खुले रूप से चुनौती दे दी गई है कि हम सभी लड़ने को तैयार हैं। साथियों, हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे और तमाम दोस्तों के पास शेयर कर देंगे, परंतु डबल इंजन की सरकार के संबंध में आप सभी का क्या कहना है आप सभी कमेंट में अवश्य बताएंगे। हम फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कहते हैं जय हिंद, जय भारत दोस्तों।